कहते हैं हर इंसान जंदगी में कभी न कभी किसी से प्यार करता है प्यार क्या होता है इसे समझने का बस एक ही तरीका है और वो है खुद प्यार में पढ़ना और आज मैं गोपाल मिश्रा अच्छीखबर.com पर आपके साथ प्यार में पढ़े कुछ दिवानों के बेहत रोमैंटिक थौट्स शेयर कर रहा है तो आईए देखते हैं इन्हें मेरी कोई उम्र नहीं है, मेरी कोई सीमा नहीं है और मैं कभी मरता भी नहीं जनाब मुझे इश्क कहते हैं दुनिया के लिए तुम एक इनसान हो, लेकिन एक इनसान के लिए तुम पूरी दुनिया हो जब तक प्यार में पागलपन ना हो, तब तक वो प्यार नहीं है मुझे जननत नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे तुम मिल गई हो मुझे सबने नहीं चाहिए क्योंकि तुम ही मेरा सबना हो सोने से पहले मेरी आखरी सोच हो तुम और उठने के बाद मेरी पहली सोच हो तुम I love you अगर आज मुझे पता है कि प्यार क्या होता है तो ये बस तुम्हारी वज़ा से है Love you so much ममा पापा ने मुझे पैदा किया है लेकिन वो तुम हो जिसने मुझे जिन्दा रखा है I'm in love with you जब मैं उठता हूँ और तुम्हें अपने बगल में लेटे हुए देखता हूँ तो अपने आप ही मेरा चेहरा खिल जाता है मैं जानता हूँ कि ये दिन अच्छा होगा क्योंकि ये तुम्हें देखने के साथ शुरू हुआ है क्या मैं तुमसे एक किस उधार ले सकता हूँ वादा करता हूँ मैं इसे जल्द लोटा दूँगा सच्चा प्यार आपके कहने से पहले ही समझ जाता है कि आप क्या कहना चाहते हो जब मैं तुम्हें मैसेज करता हूँ तो मैं तुम्हें मिस कर रहा होता हूँ लेकिन जब मैं तुम्हें मैसेज नहीं करता तब मैं इंतजार कर रहा होता हूँ कि तुम मुझे मिस करो मेरे पास तुम्हें छोड़ने की लाखों वजहें क्यों न हूँ फिर भी मैं तुम्हारी साथ रहने की एक वजह ढूंड लूँगा क्या तुम्हें पता है मैं इस सवाल में जो दूसरा लफ्स है उससे बे इंतहा मुहब्बत करता हूँ कोई भी जगह जहां तुम मेरे साथ हो मेरी फेवरेट जगह है मैं तुमसे बस एक दिन कम जीना चाहता हूँ ताकि मुझे कभी भी तुम्हारे बिना ना जीना पड़े तो दोस्तों ये थे लफ पर कुछ बेस्ट रोमैंटिक थॉट्स आपको ये कलेक्शन अच्छा लगा होगा और रिक्रेस्ट यू कि प्लीज आप इसे लाइक करें इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें इस पर कमेंट करें और हाँ हमारा ये चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें आज अपना कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवार थैंक यू